एक ही साड़ी को किस तरह से डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल में रिपीट कर सकते हैं, आज की वीडियो में वही बताने वाली हूँ। सो हे गाइस, मैं हूँ Poonam and welcome back to my channel Poonam style. तो जैसे कि मैंने बताया कि एक ही साड़ी को किस तरह से आप डिफरेंट way में ड्रैप कर सकते हैं या फिर रिपीट कर सकते हैं। तो देखिए, मैंने टोटल चार तरीके की यहाँ पे ड्रैपिंग शेयर की है आपके साथ। तो पहला जो ड्रैपिंग है उसी से हम स्टार्ट करेंगे। तो पहला ड्रैपिंग में सबसे पहले हम जो नॉर्मली साड़ी को ड्रैप करते हैं, बेसिक राउंड लगाते हैं, वही लगा लेंगे। और बेसिक राउंड लगाने के बाद मैंने पल्लू को पहले ही पिन अप करके रखा है या फिर प्लीटिंग करके रखा है। तो फिर इसे साड़ी को घुमाते हुए पीछे से हम इस तरह से बिल्कुल नॉर्मल तरीके से जो साड़ियाँ हम ड्रैप करते हैं, क्योंकि ये राउंड लगभग सारे साड़ियों में ही होती है। जितने भी saree style करो आप, आपको ये बेसिक राउंड लगाना ही लगाना है। तो साड़ी को मैंने अच्छे से टक इन कर दी है। अब हम साड़ी के पल्लू में चलेंगे। तो देखिए, पल्लू को मैंने यहाँ पे ऑलरेडी प्लीटिंग करके रखा हुआ है ताकि हमारा जो टाइम है वो थोड़ा सा बच जाए। तो पल्लू को आपको पीछे से घुमाना नहीं है, पल्लू को सीधे तरीके से आपको अपने लेफ़्ट शोल्डर पे डलना है। और पल्लू की जो लेंथ है वो ज़्यादा छोटा भी नहीं करना है, ज़्यादा लंबा नहीं करना है। मैंने थोड़े बहुत लंबा रखा हुआ है। और जो फ्रंट की प्लीट है उसे थोड़ा सा हम सेट कर लेंगे यहाँ पे एक सेफ्टी पिन की मदद से। यहाँ पे सेफ्टी पिन लगा देंगे। फिर हमने साड़ी को जहाँ पे पैक के साथ इसे सेट करके रखा है वहीं पे दूसरा सेफ्टी पिन लगा देंगे। यहाँ पे सेफ्टी पिन लगाने के बाद हमें जो सेंटर के प्लेट्स होते हैं वो बना लेंगे बिल्कुल नॉर्मल तरीके से जो साड़ियों में बनते हैं। और सेंटर प्लेट की जो डायरेक्शन है वो नॉर्मल साड़ियों में जैसे जिस डायरेक्शन में लेफ़्ट साइड पे होती है बिल्कुल उसी पैटर्न में होगी। तो यहाँ पे लगभग सारे फैब्रिक को आप सेंटर प्लेट बना लो और कुछ हिस्सा आप लेफ़्ट साइड पे इस तरीके से छोड़ दो जैसे मैंने छोड़ा हुआ है। और जो लास्ट प्लेट है अगर उसमें थोड़ा सा लग रहा है कि टाइट हो रहा है तो उस प्लेट को आप हटा लें। और यहाँ पे देखिए उस पार्ट को जो फैब्रिक मैंने लिया था उस पार्ट को छोड़ते हुए आपको यहाँ पे सेंटर प्लेट को टक इन करनी है। और सेंटर प्लेट को टक करने के बाद जो फैब्रिक लेफ़्ट साइड पे है उन्हें प्लीट के तौर पे अरेंज कर लेंगे बिल्कुल नॉर्मल way में। और यहाँ पे एक सेफ्टी पिन से हम जितने भी प्लेट है जो शोल्डर पे रखे हुए या फिर जो फ्रंट के प्लेट है उसे हम सिक्योर कर लेंगे। बस ध्यान रखना है कि सेफ्टी पिन आपको इनर साइड से लगाना है और साड़ी को अटैच करते हुए नहीं लगाना है, अलग से लगाना है। अब जो पल्लू है, पल्लू को आपको बिल्कुल एंगल शेप में रखना है, जैसे हमारी चेस्ट प्लेट होती है बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पे रखना है। और रखने के बाद इसे आप प्लीट में कन्वर्ट कर सकते हो। आप चाहे इसे ज़्यादा बनाओ या फिर कम प्लीट्स बनाओ, आपको यहाँ पे प्लीट्स बनाते हुए जो प्लीट हमने यहाँ पे शोल्डर पे रखी है उनके पीछे हाइड करके फिर एक दूसरा सेफ्टी पिन से इसे सिक्योर कर लेना है और वो भी बॉर्डर लाइन को हटा के इसे सिक्योर करें। और इसके बाद ये जो ड्रैपिंग है, पहला जो स्टाइल है वो यहीं पे कंप्लीट होती है। देख सकते हैं कितनी एलिगेंट लुक दे रही है।
इस तरह से आप साड़ी को स्टाइल कर सकते हैं। कोई भी wedding function हो, चाहे वो हल्दी हो, चाहे वो मेहंदी हो या फिर रिसेप्शन हो या फिर वेडिंग में कोई भी दूसरा जो फंक्शन होती है उसमें भी आप इस तरीके से साड़ी को स्टाइल कर सकते हैं। अब जो दूसरा तरीका है उसमें आपको करना ये है कि जैसे हमने शोल्डर पे पल्लू रखा है, बस आपको शोल्डर से पल्लू को निकालना है और निकाल के आपको जो पल्लू हमने पीछे करी थी उसे आपको फ्रंट साइड पे करनी है। और इससे पहले आपको क्या करना है, जिस साइड पे हमने सेफ्टी पिन लगाई थी बिल्कुल अपोजिट साइड साइड पे प्लीट्स को आपको पकड़ना है, क्योंकि हमको हमें जो प्लीट है उसे जैसे ऑल्टरनेट कर रहे हैं ना, तो सेफ्टी पिन भी उसी तरीके से आपको सिक्योर करनी पड़ेगी। अब यहाँ पे थोड़े से अगर टाइट हो रहे हो फैब्रिक तो आप एक से दो सेंटर प्लीट को निकाल के इसे लूज़ कर सकते हैं। इस पार्ट को पहले तो आप चेक कर लो कि आ, कितना आपका जो आ, साड़ी है वो टाइट हो रहा है, उसी के अकॉर्डिंग आपको आ, जितनी भी प्लीट चाहिए, एक चाहिए, दो चाहिए, तो इस तरह से आप प्लीट्स निकाल के उससे थोड़ा सा लूज़ कर सकते हैं और शोल्डर पे इसे सिक्योर कर ले। अब जो फ्रंट में हमारी साड़ी की पल्लू है, पल्लू को आपको बिल्कुल पीछे से घुमाते हुए ले जाना है और इसे आपके लेफ़्ट साइड तक लेकर आना है पीछे से घुमाते हुए। यहाँ पे देखिए हमने लेफ़्ट साइड पे बिल्कुल टाइट करके इसे रखा हुआ है। अब जो सेंटर के प्लीट है उसी के नीचे इसे आपको सिक्योर करनी है। इससे पहले देख सकते हो आपकी जो प्लीटिंग की जो डायरेक्शन है वो चेंज हो चुकी है।
जैसे नॉर्मल साड़ियों में प्लीटिंग की जो डायरेक्शन होती है वो अपवर्ड में होती है और इस ड्रैपिंग में आपको जितनी भी प्लीट है उनकी जो डायरेक्शन है आपको चेंज मिलेंगे। ये लोअर डायरेक्शन में है और पहले तो इसे हम सेट कर लेंगे और इसके बाद जो कॉर्नर हमने लिया था उस कॉर्नर को हम सेफ्टी पिन से यहाँ पर सिक्योर कर लेंगे और सिक्योर करने के बाद इसकी जो ड्रैपिंग है वो कंप्लीट हो जाती है। ये था हमारा सेकंड ड्रैपिंग। तो इस तरह से भी आप एक ही साड़ी को रिपीट कर सकते हैं। इसे आप शादियों में भी इस तरह से पहन सकते हैं। बस आपको इसे एक्सरसाइज करना है एक कमरबंद के साथ। ये बहुत ही एलिगेंट लुक देती है इस तरह से अगर आप ट्रेडिशनल लुक चाहते हो तो। आपको कौन सी लुक सबसे ज़्यादा अच्छी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। तो नेक्स्ट जो ड्रैपिंग है उसमें हम नॉर्मली साड़ी को ड्रैप करेंगे। बस इसे पिन अप करना है अच्छे से। जैसे साड़ी था वैसे ही हमने रखा हुआ है, कोई भी प्लीटिंग हमने निकाला नहीं है क्योंकि ये हमें एक्स्ट्रा मेहनत करने की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पे सेंटर प्लेट भी अपनी जगह है, बस जो चेस्ट प्लेट है उसे थोड़ा सा अच्छे से सेट करने के लिए यहाँ पे देखिए मैंने अपर बॉर्डर लाइन को थोड़ा सा फोल्ड करते हुए अपवर्ड में रखा और जहाँ पे हमने फोल्ड किया था वहीं पे हम एक सेफ्टी पिन से इसे सिक्योर कर लेंगे। अब उसे अच्छी तरह से फिट कर ले और इसके बाद जो भी फैब्रिक होगा उसे लेफ़्ट साइड से होके अपने सामने ले आए और इस तरह से सामने ले आने के बाद आपको इसे सेफ्टी पिन से सिक्योर करना है। और सिक्योर करने के बाद देखिए यहाँ पे सेंटर प्लेट तो ऑलरेडी बनी हुई है, बस कुछ फैब्रिक हमने लूज़ छोड़ा है। इस फैब्रिक को आप किस तरह से निकाल सकते हैं या फिर किस तरह से इसे फिटिंग बना सकते हैं, मैं आपको दिखाऊँगी। इससे पहले जितने भी सेंटर प्लेट होंगे, उन सभी के कॉर्नर को आपको इक्वल तरीके से पकड़ना है, क्योंकि हमने छोड़ा था इसलिए वो थोड़ा सा इधर उधर हो गया है तो इसलिए पहले इसे सेट कर ले। और फिर यहाँ पे एक मैंने साड़ी पिन की मदद से जितने भी प्लीटिंग है, उन सबको सिक्योर किया हुआ है। तो साड़ी पिन लगाने से साड़ी की प्लीटिंग अपनी जगह रहती है, इसलिए मैंने साड़ी पिन का यूज़ किया है। तो साड़ी पिन को आप पहले लगा लें और इसके बाद ही जाके आप इन प्लीट्स को टक करें। टक करने से पहले आपको ध्यान रखना है, जो फैब्रिक लूज़ छोड़ा था उस फैब्रिक को नीचे की तरफ़ पुश करना है, इसे साथ में टक नहीं करना है। और इसके बाद जाके हमने सेंटर प्लेट को टक कर दिया है। अब जो फैब्रिक छोड़ा था उसे लेना है हमें राइट से, सेंटर प्लेट के नीचे से ही लेना है। तो सेंटर प्लेट के नीचे से आप साड़ी को बिल्कुल कंफर्टेबल तरीके से आप साड़ी को ले, ताकि ज़्यादा टाइट भी ना लगे। अगर ज़्यादा टाइट हो जाएगी तो चलते फिरते टाइम पे आपकी जो साड़ी है वो डैमेज हो जाएगी। सेफ्टी पिन जहाँ पे भी लगाओगे, जहाँ पे भी लगी हुई है, तो इसीलिए आपको कंफर्टेबली लेना है उस फैब्रिक को। यहाँ पे लेने के बाद इसे हमने टक कर दिया राइट साइड में। अब जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे भी हमने टक कर दिया है और टक करने के बाद इसे भी मैंने एक कमरबंद की मदद से एक्सेसराइज कर लिया है। तो इस तरह से आप देख सकते हो कितनी एलिगेंट लुक आती है। ड्रैपिंग बिल्कुल नॉर्मल है, जैसे नॉर्मल साड़ी होती है बिल्कुल उसी तरीके से हमने ड्रैप किया है। ज़्यादा कुछ हमने यहाँ पे यूज़ नहीं किया है। तो इस तरह से भी आपकी जो लुक आएगी वो भी बहुत ही अच्छी और बहुत ही एलिगेंट आएगी। अब जो नेक्स्ट ड्रैपिंग है उस पर आपको करना क्या है, एक कॉटन की पेटीकोट लेना है। पहले तो हमने शेप वेयर के साथ काम चला लिए थे, अब कॉटन की पेटीकोट चाहिए होगा क्योंकि ये ड्रैपिंग अगर थोड़ा सा ज़्यादा वॉल्यूम के साथ आए तो अच्छा लगता है। अगर आपके पास किन किन स्कर्ट नहीं है तो आप कॉटन पेटीकोट का भी यूज़ कर सकते हैं और अगर किन किन स्कर्ट है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। पर कभी-कभी किसी किसी को लगता है कि किन किन स्कर्ट जो है वो ज़्यादा वॉल्यूम दे देता है और उन्हें उतना ज़्यादा वॉल्यूम भी नहीं चाहिए होता है, तो मैंने इसीलिए इसे कॉटन के पेटीकोट के ऊपर ही ड्रैप करके दिखाया है। सबसे पहले तो लहंगे की तरह बिल्कुल स्कर्ट बना लेनी है आपको, प्लीटेड स्कर्ट चाहिए यहाँ पे। तो साड़ी को जैसे हम साड़ी में प्लीट बनाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से प्लीट बनाते हुए सबको हमने थोड़े थोड़े डिस्टेंस पे टक इन कर दी है देखिए। और ज़्यादा डिस्टेंस या फिर कम डिस्टेंस भी नहीं रखा, बिल्कुल एक मार्जिन में रखा है कि इतना सा ही डिस्टेंस चाहिए, नहीं तो पता नहीं चलेगा कि कितना फैब्रिक हमारी जो पूरी स्कर्ट की ड्रैपिंग है वो कंप्लीट करेगी। इसलिए पहले हमने जो डिस्टेंस है प्लीटिंग की वो थोड़ी सी ज़्यादा रखी है। तो यहाँ पे ड्रैपिंग इतना तक कंप्लीट होने के बाद इसे हम थोड़ा सा पीछे घुमा लेंगे, क्योंकि कभी-कभी किसी किसी का हाथ होता है पीछे से वो साड़ी को टक नहीं कर पाते, इसलिए मैं इस तरह से आपको घुमा के दिखा रही हूँ। तो बिल्कुल नॉर्मल तरीके से आपको गैपिंग्स रखनी है। और जब ये पूरी ड्रैपिंग कंप्लीट हो जाएगी, जो स्कर्ट या फिर जो भी हमने पेटीकोट रखा है उसे फिर से अपनी जगह कर देंगे, अदरवाइज़ हमारी जो ये ड्रैपिंग है वो उल्टा हो जाएगा या फिर उस तरीके से नहीं होगा जिस तरीके से हम ड्रैप करना चाहते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे पेटीकोट को फिर से अपनी जगह कर दी है। यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से सेट करके जो पल्लू है, पल्लू को मैंने शोल्डर पे ही रहने दिया, जैसे था वैसे ही रहने दिया, इसे मैंने निकाला नहीं है। तो इसके बाद जो भी फैब्रिक यहाँ पे लूज़ देख रहे हो उस पार्ट को आपको पीछे से घुमाते हुए ले जाना है और ये राउंड लगाने के बाद उस फैब्रिक को आपको लेफ़्ट की तरफ ले आना है और थोड़ा सा सामने इस तरह से रखना है जिसे मैंने रखा हुआ है। और फिर उसी को यहाँ पे सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेना है। सेफ्टी पिन को अंदर से सिक्योर करें और इसे एक्सेसराइज कर लिया है मैंने वही वाली कमरबंद से। तो देख सकते हैं ये जो लुक है ये भी आपको काफ़ी अच्छी लगेगी। तो इस तरह से आप हल्दी फंक्शन में या फिर मेहंदी फंक्शन में ड्रैप कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय।